आज मैं आप सभी को दो ऐसी स्टोरीज बताऊंगा, दो ऐसी फोटोज दिखाऊंगा और उनके पीछे की कहानी जब आपको पता लगेगी तो यकीनन आपकी आंखों में पानी भी आएगा और आपको बहुत उदासीपन फील होगा। जी हाँ, आज की जो कहानी है वो लिटरली बहुत ज्यादा disturbing भी है और सच में दूसरी कहानी तो पहले वाली से ज्यादा disturbing है। सब कुछ बताऊंगा आपको इसके बारे में, लेकिन उससे पहले मेरा नाम है विकी और आप देख रहे हैं mysterious Dunia का एक और बहुत कमाल का एपिसोड। आप प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दें और कमेंट्स में पिक में लिख दें ताकि कल की वीडियो में मैं आपको शाउट आउट दे दूं। पहली कहानी को समझने के लिए हमें अमेरिका जाना पड़ेगा और यहीं पर रहा करती थी छियासठ साल की एक जेरल्डीन नाम की महिला। और यकीन मानिए इसके दोस्त जो थे वो इसको इंचवॉर्म के नाम से जानते थे, क्योंकि आपको भी पता है कि इंचवॉर्म जो होते हैं या फिर कोई भी केचुए वगैरह जो होते हैं वो बहुत स्लो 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 चलते हैं। और ऐसी ही बिल्कुल ये जेरल्डीन भी थी कि हर काम अपना बहुत धीरे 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 किया करती थी और इसको मजा भी आता था और साथ ही इसे कोई फर्क भी नहीं पड़ता था कि इसे दोस्त किस नाम से बुला रहे हैं। और तब यहाँ दिन आया तेईस अप्रैल दो हज़ार तेरह का, जब जेरल्डीन और उनकी एक बहुत अच्छी दोस्त जिनका नाम जेन ली था, इन दोनों ने मिलकर सोचा कि क्यों ना वो एपलेंशियन जो ये पहाड़ हैं, इनकी जो पूरी ट्रेल है, ये पूरी रेंज है, इसके ऊपर वो चढ़ाई करें। और आपको मैं यहां बता दूं कि वो जो पहाड़ों की जो पूरी रेंज, ये जो चढ़ाई थी, ये यात्रा होने वाली थी पूरे के पूरे एक हजार मील लंबी। खैर अब इन दोनों ने मिलकर यहां प्लान तो बना लिया था कि ये दोनों ही अब अकेले इस पहाड़ के ऊपर एक हजार मील लंबी यात्रा करेंगे, वो भी पैदल। लेकिन यहाँ जेरल्डीन के हस्बैंड जॉर्ज ने कहा कि ठीक है, तुम दोनों जाना चाहती हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहां मैं तुम दोनों के आगे आगे चलूंगा एक गाड़ी लेकर, उस गाड़ी के अंदर मैं तुम्हारा सारा सामान भी रखूंगा और हम बिल्कुल फिक्स्ड स्पॉट के ऊपर मिलेंगे और डेली जो तुम्हारी यात्रा होगी वो हम फिक्स कर लेंगे कि तुमको एक दिन में इतना रास्ता कवर करना है, वहां मैं गाड़ी लेकर पहले ही पहुंच जाऊंगा। अगर उसके आसपास हमें कोई होटल वगैरह मिल गया तो बेस्ट है, और अगर नहीं मिला तो तुम दोनों वापस गाड़ी में आकर सो जाना, इससे तुमको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो ये बात जेरल्डीन और उनकी दोस्त जेन ली को बहुत अच्छी लगी कि हाँ ठीक है, हमारी हेल्प भी हो जाएगी और हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी हमारे इस पूरे ट्रिप के अंदर। इन दोनों ने यात्रा शुरू करी और यात्रा बहुत अच्छी चल रही थी। दिन आ चुका था तीस जून दो हज़ार तेरह का, यानी कि तकरीबन दो महीनों से भी ज्यादा का टाइम हो चुका था जब इन दोनों महिलाओं ने अपनी यात्रा शुरू करी थी। डेली यहां पर जेरल्डीन का हस्बैंड उनको जॉर्ज आगे भी मिल जाता अपनी गाड़ी लेकर और सब कुछ परफेक्ट चल रहा था। दिन आ चुका था तीस जून का और फाइनली अब इन दोनों ने आठ सौ मील की यात्रा पूरी कर ली थी और फाइनली अब दो सौ मील की यात्रा ही बची हुई थी और ये यात्रा ये पूरी कर लेते तो इनका लाइफ टाइम का जो ड्रीम था वो पूरा हो जाता। लेकिन यहाँ जेन ली को उस दिन सुबह सुबह फोन आया उसके घर से कि यहाँ कुछ दिक्कत हो गई है, किसी की डेथ हो गई है उनकी फैमिली में और उनको तुरंत वहां से वापस जाना पड़ेगा। अब यह बात सुनते ही जेन ली बहुत ज्यादा अपसेट हो गई। तो यहाँ उसने जेरल्डीन को समझाया कि ठीक है यार, मुझे तो जाना पड़ेगा, मजबूरी है, वरना मैं तुम्हारे साथ आठ सौ मील आई हूँ तो दो सौ मील भी मैं कवर करना ही चाहूंगी, ऑब्वियसली मेरा भी ये सपना था, लेकिन अब मेरी मजबूरी है, मुझे जाना पड़ेगा, तो तुम ये यात्रा कंटिन्यू रखो, कोई दिक्कत नहीं है, जॉर्ज तुम्हारे साथ ही है, वो तुमको आगे मिल जाएगा, लेकिन यहाँ मुझे तो यहीं से वापस मुड़ना पड़ेगा। अब ये बात सुनकर जेरल्डीन भी थोड़ी उदास हुई, लेकिन उसने अपने उदासी वाले चेहरे से ही फाइनली अब जेन ली को गुड बाय कहा और कहा कि ठीक है, तुम आराम से जाना नीचे की तरफ और रास्ते में कोई भी साधन मिले तो वहां लिफ्ट वगैरह ले लेना, वो तुमको जल्दी नीचे उतार देगा। ये बात बोलकर यहाँ जेरल्डीन ने जेन को तो बाय बाय कर दिया और अब जेरल्डीन अकेली ही अब इस फाइनली 200 मील की यात्रा को चढ़ने के लिए इस पहाड़ के ऊपर अब तैयार थी। अब यहाँ कुछ कुछ टाइम बीतता रहा। जेरल्डीन अब जेन ली के साथ फोन में पूरी तरह से संपर्क में थी। वो जेन ली को अपनी यात्रा के बारे में बता रही थी कि यहाँ मैं पहुंच गई हूँ, अगर तुम साथ होती तो तुम भी इस चीज़ को थोड़ा फील कर पाती, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस है कि तुम्हें यहाँ से जाना पड़ा, बट कोई बात नहीं, मजबूरी सबके साथ आती है। जेरल्डीन यहाँ ना सिर्फ जेन को बल्कि अपने पूरे परिवार को भी अपडेट कर रही थी कि वो आखिर अब कहाँ पहुंच गई है और कितना टाइम और लगेगा उसको इस यात्रा को पूरा करने में, क्योंकि आप फैमिली वाले भी उनको बोल रहे थे कि देखो बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है, 3 महीने होने वाले हैं और अब तक तुम्हारी ये यात्रा पूरी नहीं हुई है। दिन आ चुका था 22 जुलाई 2013 का और फाइनली 21 जुलाई 2013 को तो यहाँ जेरल्डीन अपने हस्बैंड जॉर्ज से मिली भी थी, उसकी गाड़ी के स्पॉट पर मिली भी थी। वो दोनों यहाँ पर बैठकर खाना भी खा चुके थे और फाइनली अब जेरल्डीन अकेली ही आगे चढ़ने वाली थी 22 जुलाई को। लेकिन 22 जुलाई को जैसे उसने यात्रा अपनी शुरू करी, हल्का सा यहाँ पहाड़ में तूफान आया, बर्फीला तूफान आया और इसी बर्फीले तूफान की वजह से यहाँ जेरल्डीन हल्का सा रास्ता भटक गई और इस रास्ता भटकने की वजह से जेरल्डीन के फोन से अब नेटवर्क भी लगभग गायब ही हो चुके थे। लेकिन जब इस बात का एहसास जेरल्डीन को हुआ कि उसके फोन में भी नेटवर्क नहीं है और शायद वो थोड़ा सा गलत रास्ते पर जा रही है, तो उसने तुरंत ही अपने हस्बैंड जॉर्ज को मैसेज कर दिया कि शायद हो सकता है मैं यहाँ अपना रास्ता भटक चुकी हूँ और मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, मैं हूँ तो अपने ठीक रास्ते पर ही, लेकिन मैं इस चीज़ को लेकर कंफर्म नहीं हूँ। लेकिन जैसे उसने वो मैसेज भेजने के लिए वो सेंड बटन पर क्लिक किया, लेकिन वो सेंड मैसेज हुआ ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर उसके फ़ोन के अंदर बिल्कुल भी नेटवर्क नहीं था। अब उस नेटवर्क को ढूंढने के लिए जेरल्डीन इधर उधर फ़ोन ले लेकर ले लेकर घूम रही है, लेकिन उसको नेटवर्क नहीं मिल रहा। वो थोड़े से पहाड़ की और ऊंचाई पर गई, उसको लग रहा था कि शायद ऊंचाई पर जाने पर उसको नेटवर्क वगैरह मिल जाएगा, लेकिन फिर भी उसे नेटवर्क नहीं मिला। वो रात यहाँ पर जेरल्डीन ने बहुत ज़्यादा मुश्किल से बिताई और फाइनली अगली सुबह आ चुकी थी। अब यहाँ पर जेरल्डीन को थोड़ी उम्मीद थी कि अब तो यहाँ नेटवर्क उसके फ़ोन में आ ही गया होगा। वो फिर से अपना फ़ोन उठाकर अपने हस्बैंड को मैसेज टाइप करने लगी कि मैं बहुत ज़्यादा दिक्कत में हूँ, मैं कल से यहाँ पर रास्ता भटकी हुई हूँ और मेरे फ़ोन में नेटवर्क भी नहीं आ रहा, मुझे प्लीज़ यहाँ से बाहर निकालो, मैं बहुत ज़्यादा डर रही हूँ। लेकिन जैसे उसने फिर से वो सेंड बटन के ऊपर क्लिक किया, वो मैसेज सेंड हुआ ही नहीं, क्योंकि उसके फ़ोन में बिल्कुल भी नेटवर्क नहीं था। 24 जुलाई का दिन आ चुका था और 24 जुलाई का दिन वो था जब जॉर्ज ने और यहाँ जेरल्डीन ने पहले से ही पहली मीट जब उन्होंने 21 जुलाई को करी थी, तभी यहाँ पर डिसाइड कर लिया था कि वो अब अगली मीट 24 जुलाई को करेंगे और इस स्पॉट के ऊपर करेंगे। तब यहाँ जेरल्डीन को लगा कि जब मैं 24 जुलाई को उस स्पॉट के ऊपर पहुंचूंगी ही नहीं तो यहाँ उसके हस्बैंड को ऑब्वियसली चिंता होगी और अगर उनको चिंता होगी तो वो सीधा पुलिस के पास जाएंगे और उनके गुमशुदगी की रिपोर्ट करेंगे और रिपोर्ट करते ही पुलिस वाले उनको ढूंढने के लिए एक सर्च अभियान चलाएंगे और मुझे मेरे इसी जगह पर रहना चाहिए जहां पर मैं हूं, यहीं पर मुझे अपना बंदोबस्त करना चाहिए ताकि अगर कोई भी मुझे ढूंढने आए तो मैं उनको देख सकूं, चिल्ला सकूं, क्योंकि उसको अंदाज़ा था कि वो जहां गुम हुई है उस जगह से लेकर जो उसका राइट ट्रैक था, मतलब कि जिस रास्ते पर उसे जाना था वो ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन वो बस कंफ्यूज थी दिशा को लेकर कि किस दिशा में वो रास्ता उसका छूट चुका है। अब उसी को माइंड में लेकर उसने अपना फ़ोन साइड में रखा, उसको लगा कि यहाँ उसको अपने फ़ोन की बैटरी को बचा कर रखना चाहिए और उसने फ़ोन साइड में रखकर अपना पूरा कैंप लगा लिया बर्फ़ के अंदर ही। दो चार पांच पेड़ों को देखकर वो नीचे पर अपना सेटअप लगाकर आराम से बैठ चुकी थी और अब उसे इंतजार था पुलिस के आने का और साथ ही जॉर्ज के आने का। लेकिन यहाँ उसको थोड़ा सा कुछ अजीब लग रहा था कि कुछ मिसिंग है, वो यहाँ बैठ तो गई है लेकिन उसे कोई अभी देख नहीं पाएगा, अगर कोई ऊपर से उड़ता हुआ जाएगा तो वो उसे नहीं देखेगी क्योंकि यहाँ वो पेड़ों के बीच में वैसे बैठी हुई है और ऑब्वियसली ये सेफ भी नहीं है और साथ ही कोई उसे ऊंचाई से तो बिल्कुल नहीं देख सकता। तो यहाँ उसने अपना कंबल निकाला अपने बैग से और कंबल के ऊपर एल्यूमिनियम फॉइल जो होती है और एल्यूमिनियम फॉइल को यहाँ पूरे कंबल के ऊपर बिछा कर अच्छे से लपेट कर उस कंबल को यहाँ उठाकर टांग दिया, चार लकड़ियों के सहारे पूरा बिछा सा दिया, जो कि ऊपर से भी यहाँ अगर कोई देखता तो वो नीचे वो कंबल उसका चमकता हुआ दिखाई देता और ऑब्वियसली कोई भी समझ जाता कि यहाँ इस जगह पर कोई ना कोई व्यक्ति जरूर मौजूद है। ये काम उसने बहुत अच्छा कर दिया था। और साथ ही यहाँ उसने सिग्नल देने के लिए कुछ लकड़ियां उठाई और साथ ही उनके अंदर कुछ रबड़्स वगैरह जो उसके हेयर बैंड्स वगैरह थे उनको जलाना शुरू कर दिया, प्लास्टिक को जलाना शुरू कर दिया, सिर्फ इसलिए ताकि जो काला धुआं उठेगा वो इस बर्फ के अंदर अच्छे से दिख जाएगा और कोई भी दूर से ही देखकर पहचान लेगा कि आग कहां पर जल रही है। ये सारा तामझाम करने के बाद जेराल्डीन अब इंतजार कर रही थी कि कोई तो उसे बचाने आएगा। खैर फाइनली अब यहाँ 24 जुलाई का दिन आ चुका था और 24 जुलाई के दिन सुबह सुबह जॉर्ज अपने उसी स्पॉट के ऊपर पहुंच चुका था जहां पर जेराल्डीन ने उसे मिलने का वादा किया था और उस टाइम तक वहां उसे पहुंचना था। लेकिन जब वो उस टाइम तक वहां नहीं पहुंची तो कुछ घंटे और यहाँ जॉर्ज ने इंतजार किया, लेकिन तब भी वो नहीं पहुंची तो जॉर्ज सीधा ही वहां से निकलकर पास ही के पुलिस स्टेशन में गया और वहां जाकर अपनी पत्नी के बारे में बताया कि ऐसे ऐसे अभी तक वो नहीं आई है, हमें नहीं पता कि आखिर वो कहां पर है। जब पुलिस को ये बात पता लगी तो पुलिस ने एक बड़े पैमाने पर यहाँ एक सर्च अभियान भी छेड़ दिया, लेकिन अभी तक भी किसी को कोई सफलता हाथ नहीं लग रही थी कि आखिर जेराल्डीन गई कहां पर। दिन अब बीतते गए और बीतते बीतते हफ्तों में बदल चुके थे और यहाँ टोटल टाइम हो चुका था दो हफ्तों का, जहां पिछले दो हफ्तों से जॉर्ज अपनी पत्नी जेराल्डीन को ढूंढ रहा था, लेकिन अभी तक भी पुलिस और वहां की फोर्सेस मिलकर बेचारी जेराल्डीन को ढूंढ नहीं पाए क्योंकि इतना ज्यादा घना जंगल आइट साइड मौजूद था और किसी को भी कोई अंदाजा नहीं था कि आखिर जेराल्डीन रास्ता भटक कर गई किस तरफ है और घना जंगल होने की वजह से वो ऊपर से बिल्कुल भी देख नहीं पा रहे थे कि आखिर जेराल्डीन कहां हो सकती है। और दूसरी तरफ यहाँ जेराल्डीन ने अब खुद भी वो चीजें जलानी बंद कर दी थी जिससे वो सिग्नल उठ सकता था और अब वो जो एल्यूमिनियम पेपर का वो जो कंबल बनाया था वो भी अब उसका बेंड हो चुका था, अपने वेट से वो भी नीचे गिर चुका था। और तीसरी तरफ यहाँ जेराल्डीन खुद अब वो सारा कुछ तामझाम छोड़कर अपना वेट कर रही थी कि काश कोई तो उसे बचाने के लिए आए, लेकिन यहाँ अभी तक भी जेराल्डीन जिंदा थी। उसने पहले दिन से ही जब वो गायब हुई थी तभी से ही यहाँ पर अपनी डायरी लिखनी शुरू कर दी थी कि आखिर वो कहां से कहां आ गई है और अब उसके साथ क्या-क्या हो रहा है। वो डायरी में अपने एक एक दिन का रूटीन लिख रही थी, वो बहुत ज्यादा खुश लग रही थी उस डायरी के हिसाब से कि ऐसा टाइम आएगा जब उसको कोई बचाने के लिए आएगा और वो जाकर सबको बताएगी कि आखिर उसके साथ क्या हुआ और कैसे उसे बचाया गया। वो बहुत पॉजिटिविटी उसमें दिखा रही थी कि जल्दी ही वो रेस्क्यू हो जाएगी, अपने घर जाएगी, अपने बच्चों से मिलेगी और सब कुछ बहुत जल्दी नॉर्मल हो जाएगा। और जब यहाँ पर टाइम दो हफ्तों से भी ज़्यादा का हो चुका था तब यहाँ पर जेराल्डीन को भी ये उम्मीद लग चुकी थी कि नहीं, वो जो इतनी पॉजिटिविटी इस डायरी में दिखाती आ रही है, असलियत उसके साथ कुछ और ही होने वाली है। उसको यहाँ पर बचाने के लिए कोई नहीं आने वाला, क्योंकि अगर आना होता तो इन चौदह दिनों में, पंद्रह दिनों के अंदर आ जाता, लेकिन यहाँ अभी तक कोई नहीं आया। अब जो उसकी पॉजिटिव स्टोरीज वो जो उस डायरी के अंदर लिख रही थी डेली, अब वो नेगेटिविटी में बदलती जा रही थी। और फाइनली जिस दिन यहाँ पर बेचारी जेरल्डीन की मौत हुई थी, वहीं पर भूख से तड़पते हुए, ठंड की वजह से, हाइपोथर्मिया की वजह से, उसी दिन यहाँ पर जेरल्डीन ने भी एक मैसेज अपनी डायरी में लिखा था और उसके अंदर लिखा हुआ था कि जिसको भी मेरी ये लाश मिलेगी, मैं नहीं जानती कि ये लाश मेरी कब किसको कैसे मिलेगी, लेकिन जब भी मिले और अगर जिसको भी ये मेरा बैग मिले और इसके अंदर का सामान मिलेगा, ये डायरी पढ़कर मैं एक एड्रेस इस डायरी के अंदर लिख रही हूँ। यहाँ मेरे पति का एड्रेस है जॉर्ज का और मेरी बेटी है कैलरी, आप उसके पास ये डायरी ज़रूर दे देना और सारा सामान दे देना। प्लीज़ जिसको भी ये सामान मिले अपना दिल खोल कर थोड़ा सा अपना टाइम निकाल कर ये सामान उन तक पहुंचा देना, क्योंकि ये सामान शायद आपके लिए नहीं लेकिन मेरे बच्चों के लिए, मेरे पति के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बेचारी को पता लग चुका था कि वो यहाँ से नहीं निकल पाएगी और उसने अपने अंतिम वर्ड्स कुछ ऐसे लिखे जो सच में दिल तोड़ देने वाले थे। वो कह रही थी कि मैं अपने पति से बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता वो अभी तक मुझे ढूंढने क्यों नहीं आए। जबकि यहाँ दूसरी तरफ उसका पति बेचारा पुलिस के साथ रिक्वेस्ट कर करके उनको बार बार कह रहा था कि प्लीज़ आप जाकर मेरी पत्नी को ढूंढ दीजिए, लेकिन पुलिस वाले भी बहुत ज़्यादा हाथ पैर मार चुके थे। एक लंबा चौड़ा एरिया उन्होंने खंगाल लिया था, लेकिन अभी तक भी यहाँ जेरल्डीन का कोई अता पता नहीं था। तकरीबन अब दो सालों का समय बीत चुका था और इन दो सालों के समय में यहाँ लगभग लगभग बर्फ के बीच रहते हुए भी, लेकिन जब बर्फ पिघली तो उसके बाद यहाँ पर बेचारी जेरल्डीन की जो बॉडी थी वो धीरे धीरे डीकम्पोज भी होना शुरू हुई और उसके बाद भी यहाँ पर उसकी जो डायरी थी उसके सीने के ऊपर ऐसे चिपकी हुई थी, उसने अपने हाथों में वो डायरी पकड़ी हुई थी और उस डायरी को पकड़े पकड़े ही जेरल्डीन ने दम तोड़ दिया था। और फाइनली दो साल बाद जब एक और हाइकर इस पहाड़ से नीचे उतर रहा था, तब यहाँ पर उसको जेरल्डीन वाला वो टेंट इस तरीके से जमीन के ऊपर पड़ा हुआ दिखाई दिया, जो कि ऑब्वियसली दूर से ही दिख रहा था कि ये बहुत पुराना टेंट है, या तो इसको कोई छोड़कर यहाँ चला गया है या फिर कोई जरूर इसके आसपास मर गया होगा। और जब वो हाइकर वहां गया तो उसने देखा कि यहाँ सारा सामान पड़ा हुआ है, बैग पड़ा हुआ है और कुछ कागज भी फटे हुए पड़े हुए हैं, एक मोबाइल फ़ोन भी पड़ा हुआ है। और जब यहाँ पर उस व्यक्ति ने बेचारी जेरल्डीन की लाश को, जो ऑब्वियसली कंकाल ही बन चुकी थी, और उसके हाथों को धीरे से खोला और उसके अंदर से डायरी बाहर निकाली और उसको पढ़ना शुरू किया, तो लिटरली उसका दिल टूट गया। उसने सारा सामान इकट्ठा किया, एक एक चीज़ यहाँ से उसने वापस उठाई और अपने साथ लाद कर वो नीचे लेके आया और नीचे लेकर आती वो पुलिस स्टेशन में गया और पुलिस स्टेशन वालों ने फाइनली अब यहाँ जेरल्डीन के केस को याद किया कि हाँ दो साल पहले ये केस आया तो था। यहाँ फाइनली अब उस हाइकर से पूछा गया कि ये सब चीज़ तुमको कहाँ मिली, तो उस हाइकर ने जेरल्डीन की उस लोकेशन को अपने मैप के ऊपर मार्क कर लिया था और उसकी लोकेशन के मुताबिक वो जो सही रास्ता था, जिस रास्ते के ऊपर जेरल्डीन को चलना था, वो सिर्फ अपने उस रास्ते से एक मील राइट की तरफ चली गई थी और उस एक मील को ही वो पहचान नहीं पाई कि वो कहाँ आ गई है। अगर वो एक मील वापस लेफ्ट में चल लेती तो आज जेरल्डीन शायद हमारे बीच जिंदा होती, लेकिन बदकिस्मती से वो समझ ही नहीं पाई। खैर, अब यहाँ जैसे ही ये सारा सामान जेरल्डीन के परिवार को मिला तो वो बहुत ज़्यादा रोने लगे बेचारी जेरल्डीन को याद करते हुए कि आखिर उनके साथ अंतिम दिनों में क्या हुआ। जब उन्होंने डायरी पढ़ी तो वहाँ वो कैसे पॉजिटिविटी दिखा रही थी, ये सब चीज़ें पढ़कर उनके आंखों में पानी नहीं रुक रहा था। और लिटरली जब मैंने इस story को सुना था तो मेरी आंखों से भी पानी नहीं रुक रहा। मैं खुद यहाँ पर ये सोचने की फील कर रहा हूँ क्योंकि मैं खुद यहाँ पर घूमने फिरने का बहुत ज़्यादा शौकीन हूँ और मैं इस तरीके की हाइकिंग ट्रिप्स के ऊपर जाता रहता हूँ, तो मुझे भी ये चीज़ कभी ना कभी लगती है कि ऐसा कुछ तो कभी भी किसी के साथ भी हो सकता है। तो बेचारी उसके ऊपर सोच कर देखिए कि जेरल्डीन के वो अंतिम दिन कैसे होंगे, इंतज़ार में उसने वो कैसे पंद्रह दिन निकाले होंगे, डेली डेली लिखना, अपने परिवार को याद करना और फाइनली अंत में उम्मीद ही छोड़ देना और अपनी जान दे देना। जब यहाँ पर जेरल्डीन के उस फोन को वापस खोला गया, उसकी बैटरी वगैरह चार्ज करके जब उसे वापस रिबूट किया गया तो वो बूट होते ही जब उसकी अंतिम फोटो देखी गई यहाँ पर जेरल्डीन की, तो ये फोटो जो अभी आपके स्क्रीन के ऊपर सामने आ रही है ये अंतिम फोटो थी जो कि जेरल्डीन के मोबाइल से उसकी खुद की खींची गई थी। यहाँ पर डायरी में खुद जेरल्डीन ने लिखा हुआ है कि मेरी अंतिम फोटो एक पासर बाय हाइकर ने, मतलब कि उस पहाड़ से उतर रहे एक हाइकर ने उसकी खींची थी, क्योंकि उस हाइकर को जेरल्डीन की स्माइल बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो जब वो उतरने वाला हाइकर उस जेरल्डीन की स्माइल की वो तारीफें कर रहा था, तब यहाँ जेरल्डीन ने कहा था ठीक है आप मेरी इसी स्माइल की एक फोटो क्लिक कर दीजिए, और यही फोटो अंतिम फोटो थी बेचारी जेरल्डीन की, और इस स्माइल को फिर कभी किसी ने नहीं देखा। आप देख सकते हैं इस फोटो के अंदर जेरल्डीन कितना खुश लग रही है। बाईस जुलाई 2013 के दिन सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग यहाँ पर आप पीछे देख सकते हैं अंधेरा ही है और जेरल्डीन यहाँ पर अपनी यात्रा शुरू कर चुकी थी ऊपर चढ़ने के लिए, लेकिन यहाँ उसे नहीं पता था कि कभी वो वापस नीचे उतर ही नहीं पाएगी। मेरी यहाँ दूसरी कहानी भी कहीं और से नहीं बल्कि अमेरिका से ही है और अमेरिका में ही रहा करता था एक ग्रिजली मैन जिसका असल नाम टिमोथी ट्रेडवेल था। असल में लोग उसे ग्रिजली मैन इसलिए बोलते थे क्योंकि आपको पता है कि ग्रिजली असल में भालू को बोला जाता है और यहाँ टिमोथी को बहुत ज़्यादा प्यार था इन भालुओं से। वो जहाँ भी भालुओं को देखता था, चाहे वो वाइल्ड हो चाहे वो पालतू हो किसी का, वो बस भालुओं से दिल खोल कर उनके सामने खड़ा हो जाता, उनको बस उसको कंट्रोल करना आता था कि किस तरीके से भालुओं के साथ अपना अच्छा रिश्ता बनाया जाता है, किस तरीके से उनसे बात की जा सकती है। और इसी चीज़ का फ़ायदा उसे हर बार मिल भी रहा था कि हाँ भालू उसका कभी कुछ नहीं बिगाड़ सकते क्योंकि यहाँ उसकी भालुओं के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी बनती भी है। टाइम आ चुका था 1980 का और अलास्का के कैटमाइन नेशनल पार्क में बहुत सारे भालू रहते हैं। अगर आपने नहीं देखे हो तो मैं आपको वहाँ की एक फ़ोटो दिखा देता हूँ कि वहाँ कितने सारे इस तरह के जंगली और जानलेवा भालू आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। और इन्हीं भालुओं के बीच पल बढ़कर यहाँ बड़ा हुआ था टिमोथी ट्रेडवेल। और यहाँ 1980 की समर में उसे लगा कि क्यों ना वो इन्हीं भालुओं के बीच में अपना एक कैंप लगा ले और उसी कैंप में रहते हुए डेली सुबह सुबह जब वो उठेगा उसको आसपास अपने चारों तरफ भालू ही भालू दिखाई देंगे और वो उनकी बहुत अच्छी अच्छी फोटोज़ वगैरह क्लिक करेगा और उन फोटोज़ को बेचकर वो अच्छा खासा पैसा भी कमा सकता है। ये उसका प्लान था और वो अपने इस प्लान को लेकर सीधा नेशनल पार्क वालों के पास गया और कहा कि जनाब मेरा ऐसा ऐसा कुछ प्लान है और आप मुझे प्लीज़ परमिशन दे दीजिए कि मैं इन भालुओं के बीच में अपना टेंट लगा सकूँ और सारी समर में यहाँ पर रहूँगा और इससे आपको कोई खास दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर उसने किसी तरह तो नेशनल पार्क वालों को तो मना लिया कि ठीक है आप रह सकते हैं यहाँ पर अपना टेंट वगैरह तामझाम लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमारे कुछ रूल्स होंगे, आप भालुओं के पर्सनल स्पेस के अंदर नहीं जाएंगे, आप उनको ज़्यादा परेशान नहीं करेंगे, रात के टाइम पर आप कोई फोटोग्राफी वगैरह क्लिक नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर सारे रूल्स को इग्नोर करते हुए जस्ट यहाँ पर टिमोथी ने हाँ कर दिया क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था इस कैंप ट्रिप के लिए। उसने जस्ट कहा कि मुझे आपके सारे रूल्स मंजूर हैं, मुझे बस आप कैंप लगाने की इजाज़त दीजिए। नेशनल पार्क वालों ने कैंप लगाने की इजाज़त दे दी और यहाँ टिमोथी ने एक अच्छी सी जगह देखकर, वो भालू के थोड़ी पास भी थी और वहाँ पर वो सुरक्षित भी था, उसने वहाँ पर अपना कैंप लगाया। वो डेली यहाँ पर सुबह उठता, आसपास अपने चारों तरफ भालू ही भालू देखता, लेकिन वो सुरक्षित एरिया में था क्योंकि यहाँ बीच में जाल भी लगा हुआ था, तो उसको यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। लेकिन यहाँ पर जैसे जैसे समर बीत रही थी, इन भालुओं का थोड़ा सा प्रवास शुरू हो रहा था, वो वहां से टाप कर पास ही के जंगलों में जाने वाले थे। तो यहाँ पर अब टिमोथी को सोचना था कि अगर उसको आगे इस प्लान को कंटिन्यू करना है तो उसे इस सुरक्षित एरिया को छोड़कर ऑब्वियसली यहाँ जंगलों में जाना पड़ेगा, क्योंकि सारे भालू तो अब जंगलों की तरफ जाने लगे हैं, या फिर उसे अपना ये ट्रिप यहीं अबॉर्ट करना पड़ेगा। लेकिन इस टाइम तक आते आते उसको काफी दिन हो चुके थे इस नेशनल पार्क के अंदर रहते हुए, और उस आदमी से यानी कि टिमोथी से इस पार्क के जो गार्ड थे वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। इसकी कई बार शिकायत उन्होंने हायर अथॉरिटीज़ में भी कर दी थी कि ये व्यक्ति, उन्होंने बस उड़ता तीर ले लिया है इस पार्क के अंदर इस व्यक्ति के नाम का, क्योंकि यहाँ पर वो डेली ही सुबह सुबह उठता, भालू के पास जाता और उनके साथ मस्ती मजाक करना शुरू कर देता, जबकि उसे पता है अच्छे से कि ये भालू हैं, ये जंगली जानवर हैं, इनके ऊपर विश्वास कर लिया, अगर इन्होंने साथ निभाया तो ये जिंदगी भर का निभाएंगे, अगर इनकी मर्जी हुई तो ये मिनट नहीं लगाएंगे टिमोथी के सर को फटकर फूल बनाने में। आप यहाँ पर इस फोटो के साथ देख ही सकते हैं कि यहाँ टिमोथी कितने ज्यादा क्लोज रह रहा था उन भालुओं के बीच में, और इसका अंदाजा आप यहाँ से भी लगा सकते हैं कि जो जो नवजात भालू वहां पर हाल ही में इस नेशनल पार्क में पैदा हुए थे, ये नवजात भालुओं यानी कि बच्चों को उठा उठाकर उनके पेरेंट्स से दूर भाग जाता, जस्ट उनके साथ खेलने के लिए, उनको कुछ भी चोट नहीं पहुंचा रहा था, जस्ट उनके साथ खेलने के लिए उन बच्चों को उठाता और उनको दूर ले जाता उनके माँ बाप से। और ऑब्वियसली यहाँ पर उनके माँ बाप भी उसको कुछ नहीं कह रहे थे क्योंकि उनको विश्वास हो चुका था कि ये वापस उनके पास ही रख जाएगा, अपने खुद के पास रखकर भी क्या करेगा, क्योंकि यहाँ वो भालू है, थोड़ा थोड़ा बड़ा होगा, बाद में यहाँ पर टिमोथी को ही घप कर जाएगा। खैर फाइनली अब यहाँ उसने डिसीजन ले लिया था कि वो इस समर में पूरा ही समर यहीं रुकेगा और वो अपने ट्रिप को एक्सटेंड करेगा, और फाइनली अब वो अपना कैंप उस जंगल के बीच में लगाएगा जहां पर ये सारे के सारे भालू अब प्रवास करने वाले थे। साथ ही यहाँ पर उसने सोचा कि क्यों ना वो वहां पर अब जा तो रहा है, दूसरा कैंप लगा तो रहा है, इस, इस पूरे ट्रिप को स्टार्ट करने से पहले उसकी गर्लफ्रेंड जो थी एमी, वो बहुत ज्यादा जिद कर रही थी उसके साथ जाने के लिए इस ट्रिप पर, लेकिन वो उसको बार बार मना कर रहा था क्योंकि ये भालुओं के बीच में उसका सामना होने वाला था और एमी यहाँ पर भालुओं के लिए एक नई नई खिलौना होने वाली थी। ना ही एमी को भालुओं का ज्ञान था और ना ही भालुओं को एमी का ज्ञान था, तो यहाँ पर उसने मना कर दिया था। लेकिन अब उसने सोचा कि क्यों ना आधा ट्रिप तो हो ही चुका है, अब कुछ ही दिन तो रह रहे हैं, वो इस जंगल में एमी को अपने साथ रख सकता है, वो थोड़ा सा रोमांटिक टाइम भी अपनी एमी के साथ बिता लेगा और उसका भी सपना पूरा हो जाएगा एक ट्रिप का जो कि जंगल के बीच में होने वाला था। फाइनली यहाँ पर अपना कैंप शिफ्ट करने से पहले उसी दिन शाम को उस पार्क से बाहर निकला, अपनी गर्लफ्रेंड के घर गया, उसका सामान पैक करवाया, वापस आ गए और वापस आते ही इन दोनों ने मिलकर उस जंगल वाले एरिया के अंदर अपना बीच में कैंप लगा लिया और अब इसी के अंदर वो रहने वाले थे। दो चार दिन यहाँ पर बीत चुके थे और एक सुबह जब वो अपने कैंप से बाहर निकलकर इधर उधर घूमने के लिए गए, साइड में ही उनके यहाँ से एक पानी की धार बह रही थी। वो पानी की धार पर डेली जा रहे थे अपना नहाने धोने के लिए, फ्रेश होने के लिए। और जैसे ही वो नहा धोकर उस पानी की धार से वापस अपने इस कैंप के ऊपर आए तो उन्होंने देखा कि उनके कैंप के अंदर, यानी कि जो उनका कैंप का वो गेट सा होता है चैन वाला, उस गेट के बाहर एक आधा भालू उनको दिख रहा है, जबकि भालू का सिर उनके कैंप के अंदर ही है। अब यहाँ पर एमी को तो वहां जाने से बहुत ज्यादा डर लग रहा था क्योंकि ये भालू उनके पास कुछ ज्यादा ही आ गया था और यहाँ पर पार्क रेंजर्स ने साफ मना किया हुआ था इन दोनों को कि कोई भी भालू अगर तुम्हारे इतनी पास आ जाए तो तुम चुपचाप वहां से निकल लेना, अगर तुम्हारे पास मौका हो या फिर अगर कुछ भी जरूरत हो तो तुम हेल्प के लिए चिल्लाना, हम तुरंत ही वहां तक पहुंच जाएंगे। लेकिन अभी तक तो पार्क रेंजर्स भी इस जंगल से बहुत ज़्यादा दूर थे, सुबह सुबह का टाइम था, सभी नींद में थे और ये ग्रिजली भालू अब उनके कैंप के अंदर आ चुका था, जबकि इन दोनों का वापस अपने कैंप में ही जाना था क्योंकि इनके लिए सबसे सुरक्षित वही जगह थी। टिमोथी ने यहाँ पर अपने रेडियो के ऊपर हेल्प हेल्प चिल्लाना भी शुरू कर दिया और जैसे ही हेल्प हेल्प का जो सिग्नल था वहां दूर बैठे रेंजर्स ने सुना, तुरंत ही एक हेलीकॉप्टर उड़ा और हेलीकॉप्टर तुरंत ही उस लोकेशन के ऊपर जाकर पहुंचा जिस लोकेशन से सिग्नल आया था। और जैसे उस हेलीकॉप्टर वाले पायलट ने नीचे की तरफ देखा, वहां पर टिमोथी और एमी दोनों उनको खड़े हुए दिखाई दे रहे थे, लेकिन वो ऐसी जगह के ऊपर थे जहां वो पायलट चाह कर भी अपना हेलीकॉप्टर नीचे नहीं उतार सकता था। अगर वो नीचे उतार लेता तो यहाँ एमी और टिमोथी उस हेलीकॉप्टर में लटक जाते और वो वहां से उनको उठाकर वापस ले जाता। लेकिन यहाँ उसने साफ साफ टिमोथी को बोल दिया कि तुम वहीं रखो, मैं रेंजर्स को यहाँ भेज रहा हूँ, रेंजर्स तुम्हारी तुरंत हेल्प कर देंगे। जाकर उस पायलट ने सीधा रेंजर्स को कहा कि तुमको ही यहाँ पर जाना पड़ेगा और यहाँ बहुत दिक्कत में है टिमोथी और एमी दोनों ही, क्योंकि मैंने उनके कैंप के अंदर एक ग्रिजली भालू को अभी अभी एंटर होते हुए देखा है। ये बात सुनते ही पार्क रेंजर्स ने अपनी गाड़ी उठाई और सीधा ही वो घुमा कर थोड़ा सा टाइम लेकर बीस पच्चीस मिनट बाद उस कैंप के ऊपर पहुंच चुके थे जहां से वो सिग्नल आया था। लेकिन जैसे वो वहां पर पहुंचे उनको पहले ही महसूस हो चुका था कि यहाँ कुछ भसड़ मची हुई है, क्योंकि यहाँ पर वो जो कैंप अब कैंप ना रहकर कबाड़ बन चुका था, उसका सारा परकच्छा उड़ाया जा चुका था, कुछ भी यहाँ पर नामो निशान नहीं बचा था, सब कुछ पता था तो कबाड़ था वो सब कुछ। और यहाँ पर साथ ही बहुत सारे मांस के टुकड़े भी पड़े हुए थे और वो मांस के टुकड़े किसी जानवर के नहीं बल्कि टिमोथी और एमी के ही थे। पार्क रेंजर्स देखते ही समझ गए कि टिमोथी और एमी को एक या फिर एक से ज़्यादा भालुओं ने उनको शिकार बना लिया है अपना और वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। लेकिन ये चीज़ भी यहाँ तक की story का सबसे डरावना पार्ट नहीं था।
अभी आपका दिल दहलना बाकी है। जी हाँ, जब ये पार्क रेंजर्स वहाँ आकर अब सारा तामझाम समेट रहे थे, वहाँ से मांस के टुकड़े उठा रहे थे, बचा कुछ कैंप जो था वो उठा रहे थे, जो सामान यहाँ पर टिमोथी और एमी का बचा हुआ था उसको समेट रहे थे, तभी यहाँ समेटते समेटते उनको एक छोटा सा कैमरा मिला और वो कैमरा लिटरली अभी तक भी ऑन था। उसके अंदर यहाँ पर लास्ट एक छः मिनट की फुटेज रिकॉर्ड की गई थी। पहले तो यहाँ पर रेंजर्स को लगा कि नहीं, ये कैमरा अब तक तो खराब हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर उस कैमरे के ऊपर भी भालू के पंजों के निशान थे और उसका लेंस वगैरह सब कुछ टूट चुका था। लेकिन जैसे ही उस कैमरे को वर्कशॉप में भेजा गया तो वर्कशॉप वाले ने कहा कि नहीं, इसके अंदर से डाटा रिकवर किया जा सकता है और इसके अंदर फाइनली एक छः मिनट की फुटेज है। जब सारे रेंजर्स ने मिलकर उस फुटेज को देखा तो वो फुटेज बिल्कुल ब्लैंक थी, बिल्कुल ब्लैंक फुटेज उनके हाथ लगी थी। लेकिन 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 यहाँ पर फुटेज तो ब्लैंक थी, बट यहाँ उसकी ऑडियो थी, वो छः मिनट की ऑडियो, वो ऑडियो किसी और की नहीं बल्कि टिमोथी और एमी के अंतिम छः मिनट्स की थी। और फाइनली उस ऑडियो के हिसाब से हम समझ पाए कि अंतिम छः मिनटों में टिमोथी और एमी के साथ क्या हुआ था। अगर आपको वो ऑडियो सुननी है तो आप यूट्यूब पर जाकर भी सर्च कर सकते हैं टिमोथी और एमी की वो लास्ट छः मिनट की ऑडियो, वरना मैं आपको मेरे इंस्टाग्राम पर भी दे दूंगा। अगर आपको वो चाहिए है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर आकर वहाँ पर आप मुझसे मांग सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम I D है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो प्लीज़ आप मुझे वहाँ फॉलो जरूर कर लें। खैर, यहाँ पर उस ऑडियो के मुताबिक सबसे पहले टिमोथी उस ग्रिजली भालू को टेंट से बाहर निकालने के लिए जोर जोर से चिल्लाता हुआ अपने टेंट में गया, लेकिन यहाँ पर जैसे ही वो गया उस ग्रिजली भालू ने पलट में वार कर दिया टिमोथी के ऊपर और उसका सीधा पैर पकड़ लिया। अपने पैर को छुड़वाने के लिए बेचारा बार बार यहाँ पर एमी से हेल्प मांग रहा है, लेकिन ये सामने अपना ऐसा नज़ारा देखकर बेचारी एमी यहाँ पर बिल्कुल फ्रीज हो चुकी थी, वो स्टैचू बन चुकी थी, उसके बस की कुछ नहीं थी, वो यहाँ कुछ कर पाने में भी सक्षम नहीं थी। वो जस्ट देखती रही कि कैसे उसके बॉयफ्रेंड को वो भालू धीरे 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 कर खाए जा रहा है और दो तीन मिनटों तक यहाँ खाता रहा वो भालू उसके सामने ही। तब भी यहाँ पर एमी ने बिल्कुल भी नहीं चिल्लाया, सिर्फ यहाँ चिल्ला रहा था तो टिमोथी ही वो बार बार बोल रहा था it's killing me, it's killing me, लेकिन यहाँ एमी नहीं चिल्लाई। खैर यहाँ फाइनली वो भालू जब टिमोथी को उठाकर दूर ले गया तब यहाँ पर एमी को होश आया और उसने चिल्लाना शुरू किया। और ये उसकी बदकिस्मती थी कि वो अब चिल्लाई, क्योंकि यहाँ पर भालू तो दूर जा ही चुका था, वो चुपचाप वहां से निकल सकती थी, रास्ता रास्ता पकड़कर किसी भी रेंजर के पास जा सकती थी। लेकिन यहाँ पर जैसे उसने चिल्लाया आसपास और भी भालू मौजूद थे और यहाँ उसकी आवाज़ सुनकर वो सारे भालू आ गए और उन सभी भालुओं ने उस एमी को वहीं मिनटों में निपटा दिया। सुबह सुबह उन्होंने नाश्ता कर लिया एमी नाम का। ये जो फोटो अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये लास्ट फोटो थी टिमोथी और एमी दोनों की, जब ये फाइनली इस जंगल में आकर लैंड हुए थे। छोटा सा प्लेन उनको इस जंगल में छोड़ने के लिए आया था। अब आप देख ही सकते हैं कि आसपास कितना घना जंगल था और इसके अंदर कोई हेलीकॉप्टर कैसे ही लैंड होगा। खैर ये थी दो बहुत ही ज़्यादा disturbing कहानियाँ। अगर आपको इनसे कुछ सीख मिली हो तो आप प्लीज़ मुझे बताएं, क्योंकि मुझे तो पता है कि आपको इससे क्या सीखना है। मैं बस आपका दिमाग देखना चाहता हूं कि आप इससे क्या सीखते हैं। आप उसको ज़रूर कमेंट में लिखें, मैं सभी के कमेंट्स पढ़ने वाला हूं और जिसका अच्छा लगेगा उसका रिप्लाई भी करूंगा। खैर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना बिल्कुल मत भूलें, क्योंकि वहां भी मैं ऐसी ही स्टोरीज डालता रहता हूं। ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। खैर पिछली वीडियो का शाउट आउट भगत को and comment pick me to get a shout out in next video. मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।